दो लोग जिनोंने रात साथ बिताई थी ये बहुत सालों बात फिर से एक दूसरे से मिलते हैं इनमें फ्रेंट्शिप हुई और एक दूसरे से प्यार करने लग गए थे पर कमिट्मेंट नहीं चाहते थे एड़ टाइम वो अलग-अलग लोगों को डेट करने लग गए क्या यह अपने प्यार को रियलाइस कर पाएंगे यह हम आज के हमारी मूवी स्लिपिंग विद अदर विपल 2015 की एक रोमैंटिक कॉमेडी होल्योड मूवी में देखने वाल है अगर आपका एक्स्प्लेनेशन अचा लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेग वहा का जो इंचाज था वोह कहता है कि तुम्हें अंदर किसने आने दिया यहाने के लिए तुम्हें परमीशन की जरूत पड़ती है एसाब को जेक देख रहा था वो लेनी को बचाने के लिए कहता हuję मेरी गेस्ट है उसने परमीशन पर साइन कर दिया और उसके रूम में है तुम उसमें इंट्रेस्टेड कैसी हो इसके बाद तो दोनों हैंग ओट करने लग गये और लेनी ने जेक से पूचा की इंटिमेट होना किस तरीके से होता है जेक उसे समझाने लग गया पर लेनी समझ गए की जेक भी कभी यह ट्राइ नहीं किया है लेनी इस बात पर हसने लगे जैक कहता है कि तुम मुझे क्यों जज कर रही हो तुम तो एक बहुत ही बुरिंग लड़की के साथ रहने वाली थी लेनी को इस बात से बुरा लगता है वो गहती है इस रोमेंटिक मुव्मेंट को तुमने भर कर दिया जैक कहता है कि मुझे पता नहीं था कि हम दोनों के बीच में कुछ रोमेंटिक चल रहा है उसे किस कर लेता है और इसके बाद इसके बाद 13 साल गुजर चुक है हम जैक के गर से लड़की को रोता हो बाहरा आते देख सकते हैं उसका पीछा करता है वो जैक पर हमारी रिलेशनशिप उतनी exclusive है नहीं उसने फिर कहा कि अगर तुम सीरियस रिलेशनशिप चाहती हो तो फिर वो हम continue कर सकते हैं वो लड़की विरूस के पास आगे और गाड़ी के सामने उसे पूश कर देती है जिस उसे फ्रैक्चर लगा था इसके बाद हम लेनी को एक रि चीट कर रही है बॉइफ्रेंट को लग रहा था कि शायद उसके ब्रदर के साथ ही उसने उस पर चीट क्या होगा लेनी उसे समझाने की कोशिश कर रही थी पर वह बहुत ही जादा गुस्सा हो जाता है उसे बहुत ही घटिया चीज़ से बोल कर वहां से चला गया वह फिर पात्रों में जाकर मैथ्यव को मैसेज करती है यह वही मैथ्यु है जिसे और 13 साल पहले भी प्यार करती थी इसके बाद वह एडिक्टेड लोगों की ग्रूप में गई थी पर वहां मैथ्यूने उसे मैसेज किया उससे बोल हो रहा था तो वहां से निकल जाती है बाहर उसे किया फिर विए मुझे छोड़ कर चली कि वो गहता है कि 13 साल तो तुम गाय भी हो गई वैसे वो मैथू अब डॉक्टर बन चुका है वो एक दूसरे के बारे में जान रहे थे पर लेनी को मैसेज आ रहा था लेनी कहती कि मुझे कही पर जाना है जेक उसे कहता है कि मैं कंडिशन मान लेता है जिस कंपनी की सीयों ने उसे बाई किया उसी के साथ वो बाते करने लगता है क्या तुम्हारे साथ में कहीं पर चल सकता हो वो कहती कि तुम्हें मुझ में क्यों इंट्रेस्ट है मैं तुमें दिख गए कैसी वज़े से तुम मेरे पीछे लग रहे हो जेक कहता है कि तुम स्मार्ट हो और सकसेस्फुल हो इसी वज़े से मुझे तुम पसन आई अब जब वो उसकी बॉस बन चुकिया तो इंप्लॉई के साथ वो डेट नहीं करती थी उस लड़की का नाम था पॉला नेक सिन में हम देखते है कि लेनी मैथ्यू के पास आई है लेनी ने अपने बॉइफ्रेंट पर चीट मैथ्यू के साथ ही किया था तेरा सालों से इनकी रिलेशनशिप ओन आफ ओन आफ ही चलती आ रही है आज भी वो पेशन की तरह प्रिटेंड करकर यहाँ पर आई हुई थी लास्ट टाइम वो मैथ्यू के लाइव से बिना कुछ पताय चली गई थी वो गहता है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही वरीड था लेनी कही थी कि अब मैं तुमसे नहीं मिल सकती मैथ्यू कहता है कि एक अच्छा आइड आ है वो भी अपनी गल्फरेंट से अब शादी कर रहा था लेनी ने उसे कहा कि मेरी फोन से तुम्हारा नंबर डिलीट कर दो यह में कर नहीं पाऊंगी मैथ्यू उसके पास आजाता है और इसके बाद दोनों इंटिमेट हो गए जो भी हुआ इसके बारे में लेनी अपने फ्रेंड से बात कर रही थी उसकी फ्रेंड कहीं थी कि मैथ्यू से शादी करने वाली लड़की पागली होगी तुम्हें अब उसे छोड़कर अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए पर यह लेनी के लिए बहुत ही हार था वो उसे जेक के बारे में बताती है फ्रेंड ने कहा कि तुम्हें उसके साथ डेट पर जाना चाहिए अपने options को explore करना चाहिए लेनी फिर वही करती ह जेक एक concert भर लेनी को लेकर आता है वहाबर उसका friend और friend की wife भी है यह सारे मिलकर बहुत enjoy करते है थोड़ी दिर में वहाँ से लेनी जाने लग गई जैक उसके पीछे बीचे जाता है और कहता है कि हुआ क्या लेनी कहता है कि मुझे लगा था कि हम दोनों date पर जाएंगे मैं तुमने अपने इतने सारे साल उसके बीचे बरबाद कर दिये लेनी कहती कि मैं हमेशा से उससे प्यार कर दिया रही थी मुझे हमेशा लगता था क्यों मुझे चूस करेगा पर फाइनली अब वो शादी कर रहा है जैक कि यह सारी गलती movies की है हमें हमेशा बताय जाता है कि ह मैं एक ideal partner मिलेगा इन stories की तरह कभी भी होता नहीं है जैक केहता है कि मैं भी हमेशा किसी को ढूनता रहता हूं पर वो कभी भी मुझे मिलती नहीं है मैं फिर उस लड़की को कमिट नहीं कर पाता डारेकली ब्रेकप करना उसे बहुत ही गलत लगता है इसी वज़े से उस पर relationships को बरबात कर देते हैं यह अच्छा एड़ा नहीं है हम दोनों मिलकर एक अच्छा decision लेते हैं हम सिर्फ friends रहेंगे अगर हमें कोई भी feelings आने लगके तो एक दूसरे को इसके बारे में बता देंगे जैक हमेशा अपने boss पॉला के साथ flood करता था उसने फूलों के साथ एक card जिसमें लिखा था कि अब मैं तुम्हारे साथ flood नहीं करूंगा जेक और लेनी एक दूसरे से बात करने लगके वो एक दूसरे से बुच्छते हैं क्या वो किसी से मिले दोनों किसी और के साथ date पर जाते हैं पर एक दूसरे को मना करते हैं जेक लेनी को समझाता है कि अगर जाधा उसेट हो गई थी तो जैक को बुला लेती है वो गयती कि शायद मैथ्यू को हम दोनों के ब्रेकप के बाद कोई फरक नहीं पड़ा था जैक कहता है कि तुम वरी मत करो तुम फणी हो और स्मार्ट हो और दिखने में तो बहुत अच्छी हो लेनी को बहुत बुरा लग रहा था इस वज़े से वो शॉपिंग कर रही थी उसे अपने कपड़े ट्राय करकर दिखाती है यह देखने के बाद जेक को कंट्रोल करना बहुत ही हाड था नेक्स्ट वीक यह दोनों फिर से मिलकर शॉपिंग करने के लिए जैक कहता है कि जैसे तुमने मुझे कहा था कि एक लड़की को डेट करना चाहिएसे जानने की कोशिश करनी चाहिए ही मैंने सब किया हम दोनों देट पर गाएं पर मैं उसके साथ इंटिमेट नहीं हुआ कल उस लड़की ने मुझे call किया और उसने बुचा कि हम दोनों की बीश में चल कह रहा है उसे लग रहा था कि शायद Jake उसमें इंट्रेस्टेड नहीं है इसके बाद उस लड़की के साथ intimate हो गया intimate होने के बारे में वो बात करने लग गए थे चीजे weird होने लग गए तो दोनों वहाँ से उठकर चले जाते है एक रात लेनी अपने फ्रेंड को Jake के बारे में बताती है वो गहती है कि हम दोनों के relationship based है फ्रेंड को यह idea इतना अच्छा नहीं लगता वो गहती है कि क्या तुम किसी और के साथ date पर गई लेनी कहीती कि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी फ्रेंड ने कहा कि एक relationship का space यह Jake ले रहा है इसी वज़े से तुम concentrate नहीं कर पा रही next scene में Jake से मिलने के लिए उसका friend's hand रहा है उसे कहता है कि मेरे बेटे का बट है अगर तुम लेनी को अपने साथ लेकर आते हो यह दोनों hangout करे थे तो अचानक से लेनी को मैथ्यू का call आया इसी वो pick up नहीं करती पर बहुत ही ज़्यादा disturb हो चुकी थी Jake उसे साहर देता है और फिर वो घर जाकर movies देखते है लेनी कहीती कि हम दोनों couples नहीं है लेनी आजकल एक school teacher थी पर उसने फिर से doctor बनने के लिए apply किया था वो अपने degree लेने के लिए किसी और city में जाने वाली थी Jake कहता है कि इस बात से मुझे बहुत बुरा लगता है यह सब बहुत ही complicated था और उसे पता नहीं था क्यों से करना क्या चाहिए लेनी उसे फिर बाहर घुमने के लिए लिकर के Jake पूछता कि क्या तो मेरे friend के बेटे के बड़ी party पर आऊगी और लेनी इसके लिए हा कहती है वो दोनों वहाँ पर stoned होकर आये थे सारे बच्चे सब लोग को बहुत ही जादा तंग कर रहे थे तो लेनी उन्हें समाल लेती है उनके साथ वो डांस करने लगे सब लोग उसे देखती रहे गए Jake ये देखता है और वो भी लेनी के साथ डांस करने के लिए चला क्या लेनी को एक single dad ने notice किया था वो बात में जाकर उसे अप्रोच करता है अपना नंबर उसे देखकर चला जाता है नेक सीन में लेनी उसके साथ डेट पर कई हुई थी वो दोनों intimate हो गए और जब नेक्स टाइम जेक और लेनी मिले तो इसके बारे में बात कर रहे थे जेक जरा awkward हो जाता है लेनी कहती कि जब तुम अपने बारे में बात करते हो तुम में awkward नहीं होती तुम क्यों होते हो जेक कहता है कि मुझे सिर्फ जरा awkward लगता है नेक सीन में जेक पॉला के पास आया उसे वो अपना कॉंट्रेक्ट दे देता है और कहता है कि में रिजाइन करना चाहता हो लेनी कहती कि अगर तुमने इस तरीके से रिजाइन कर दिया तुम्हारे 5 million dollars का नुकसान हो जाएगा जेक कहता है कि तुम अपने employee को date नहीं कर दी तो रिजाइन करकर फिर में तुम्हें date के लिए लेकर जाना चाहता हो पॉला कहती कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मेरी worth 5 million dollars है जेक कहता है कि तुम्हें क्यों नहीं लगता कि तुम्हारी worth उतनी नहीं है पॉला के बाद अच्छी लगे और उसके साथ डेट पर आने के लि kaip लिए लेनी भी अपने डेट के साथ एक पार्टी पर आई हुई थी उस्य पार्टी में मैथ्यों अपनी वाइफ के साथ आया था उसकी वाइफ अप प्रिंग्नन्ट है ये देखने के बाद लेनी बहुत ही जादा डिस्टब हो गे जेक पॉला के साथ टेट वर आया तो पॉला कहती कि तुम्हारी रेपिटेशन बहुत ही खराब है ओफेस के हर एक लड़की को तुम्हारे बारे में पता है बुश्ती कि तुम्हारे जाद ऐसा हुआ क्या था कि हर एक लड़की की पीछे तुम लगे रहते हो जेक कहता है कि मैं प्यार की तलाश कर रहा था पर कभी भी ओप्यार मुझे मिला ही नहीं फाइनली मैंने ग्यू अप कर लिया और डिटिंग को एंजॉय कर रहा है बॉला कहती कि जिससे मुझे प्यार हुआ था उसी से मैंने शादी की थी उसे भी जब धोका मिला था तो उसका भी रिलेशन्शिप से भरोसा उठ गया था लेनी डिस्टब होकर जैक को कॉल कर दिया पर जैक ने इसे कट कर दिया वाश्रूम में मैथ्यू की लाइफ लेनी से मिली वो कहती कि इस तरीके से मैथ्यू के पेशन्ट से मिलना बहुत ही वियर्ड होता है वो वहाँ से जाने लग रही थी तो मैथ्यू कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ देता हो वो बुचता है कि तुमने मेरा नंबर क्यों ब्लॉक कर दिया लेनी कहती कि मैं तुम्हारी तरह घट्या परसन नहीं हूँ जेक और बॉला के बीच में बाते आगे बढ़ती है वो दोनों इंटिमेट हो रहे थे पर जेक ने लेनी का नाम ले लिया बॉला बुचती कि लेनी कोन है जेक कहता है कि एक बहुती लॉंग स्टोरी है वो घर बर आया तो लेनी उसका वेट कर रही थी सब कुछ सुनकर उसे सपोर्ट देता है लेनी ने जेक को उसकी डेट के बारे में पूचा जेक कहता है कि वो बहुत ही अच्छी गई थी उससे बुशती है कि क्या हम दोने इस दूसरे से प्यार करते है लेनी ने बुचा कि अब हम इस बात का क्या करेंगे जेक कहता है कि बिना किसी कंडिशन के मैं तुमसे प्यार करता हो इसके बदले में मुझे कुछ चाहिए नहीं लेनी कहती कि मैं भी उतना ही तुमसे प्यार करती हूँ लेनी को अपने कॉलेज के लिए अलग सिटी में जाना था तो रेडी हो जाती है जेक कहता है कि सब कुछ छोड़ चाड़ कर भाग जाने का हमारे लास चांस है लेनी कहती कि कमिटेड आदमी के साथ अब में रिलेशन्शिप नहीं रखती इसका मतलब ये चेक और पॉला के रिलेशन्शिप अच्छी चल रही है जेक कहता है कि मैं भी अब किसी पर भी चीट नहीं करता इसके बाद बाई केकर अपने अपने रस्ते पर हो चले गए दो मन्स गुजर जाते है जेक पॉला के बेटे को खेलने के लिए लेकर आया था उसका फ्रेंड उसे कहता है कि लेनी के बाद तुम एक बहुत ही अच्छे परसन बन चुके हो आजकल तुम दोनों में चल कहा रहा है जेक कहता है कि बहुत टाइम से हमने एक दुसरे से बात नहीं की जब जेक पॉला के साथ था तुसे बैरिस लेकर जाना चाहता था उसने उसके लिए पूरी सप्राइस वाकेशन प्लान की थी पॉला कहती कि तुम इतने अच्छे हो कैसे सकते हो जेक कहता है कि लाइफ में मैंने बहुत सारी मिस्टेक की है अब वो नहीं करना चाहता इसे मुमेंट पर रेस्टरांट में उसने मैथ्यू को देखा उसे बहुत जादा गुस्सा आ जाता है और डारिकली जाकर उसे पंच कर देता है मैथ्यू कुछ भी समझ नहीं पाता पर एक दुसरे से फाइट करने लग गए फाइनली पुलिस उने रोक लेते है फाइट करते हैं जेक मैथ्यू से कह रहा था कि लेनी के साथ तुम ऐसा नहीं कर सकते है यह सब सुनकर पॉला बहुत ही गुस्से में थी पॉला कहती कि तुम अब भी उससे बहुत प्यार करते हो तो फिर उभी मेरे साथ रिलेशन्शिप में क्यों आए जेक कहता है कि मैं तुसे बात भी नहीं कर रहा उसे कन्विंस करने की कोशिश कर रहा था पॉला कहती है तुम्हारी दो परसनलिटीज है जब तक तुम अपनी लाइफ को फिर आउट नहीं कर लेते तब तक मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती पुलिस टेशन में जेक ने लेनी को कॉल किया जो इंसिडेंट हुआ था इसके बारे में उसे पता देता है जब तो फिर भी तुम्हारे साथ ही फेल होना चाहता हो लेनी यह सुनकर बहुत इमोशनल हो गई थी उसे कहती कि प्लीज बात करते रहो जिक चिला कर उसे आई लव यू कहता है लेनी ने भी उसे आई लव यू का इनकी आवास सुनकर फिर मैथ्यू को पता चला कि एक्च्वल में यहां हुआ क्या था उस पर एक बहुत बड़ी केस कर देता है बार बार जेक को कोट में बुलाए जाता है पर वहाँ पर मैथ्यू नहीं आता एक दिन लेनी मैथ्यू के पास चली कि वो गई थी कि जेक पर तुमने जो भी चार करने वाला था वह बाहर निकलती है और जेक उसका वेट कर रहा था वो दोनों रेडी होकर शादी करने के लिए जल्दी से शादी के पहले और घर जाना चाहते थे एक ऑनेस्ट और वीर्ड सी रिलेशन्शिप में दोनों बहुत ही जादा खुश थे इसे के साद यह मूवी के और इने मूव के साथ तब तक लिए थैंक्यों और आप अपने आपका ख्याल रखिया